दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूं मैं आपके प्यारे से प्लेटफॉर्म गिलातर टेक्निकल पर। और जैसा कि आपको पता होगा आज जो है हमारी 16 october हो चुकी है और आज के जितने भी current affairs आपके होंगे वो हम इस वीडियो से डिस्कस कर लेंगे। ओके दोस्तों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो current affairs का आपको महत्व पता ही होगा। ओके, तो ध्यान से कर लीजिएगा current affairs को आप। सबसे पहले कुछ गुड मॉर्निंग की तरह आपकी शायरी हो जाए। अब दुनिया को मत पूछो कि तुम्हें क्या करना चाहिए, दुनिया को ये मत पूछो कि तुम्हें क्या करना चाहिए, उसको दिखा दो उसकी औकात, उसको दिखा दो कि मैं क्या कर सकता हूँ। ओके दोस्तों, तो इसी के साथ शुरू करते हैं हम आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किसने अपनी नई किताब the nut games curse parables for a planet in crisis लिखी है? तो शायद आपको पता होगा कि हाल ही में जो है हमारे अमिताभ घोष जो है उसने एक बुक लिखी है जिसका नाम है the net games curse parables for a planet in crisis लिखी है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में डीआरडीओ ने किस लैब में एपीजे अब्दुल कलाम प्रेरणा स्थल का उद्घाटन किया है? अब डीआरडीओ के बारे में आपको पता होगा कि डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है। ओके दोस्तों, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। दूसरा कि डीआरडीओ की जो स्थापना हुई थी वो 1958 में हुई थी। ओके दोस्तों, वहाँ पर 5000 से भी ज़्यादा साइंटिस्ट वर्क कर रहे हैं अभी भी। और डीआरडीओ ने जो अभी एक लैब में अब एपीजे अब्दुल कलाम प्रेरणा स्थल का उद्घाटन किया है वो विशाखापत्तनम में किया है। ओके दोस्तों, और विशाखापत्तनम आपका कहाँ पर आया हुआ है? आंध्र प्रदेश में आया हुआ है। उसकी जो स्थापना हुई थी विशाखापत्तनम जो एक बंदर है उसकी स्थापना 1948 में हुई थी, इसका भी आपको पता होना चाहिए। ओके दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में बच्चों को कोविड का टीका देने वाला पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो शायद आपको पता होगा कि जो बच्चे अभी जो 18 प्लस वाले थे उनको तो सभी राज्यों ने जो है टीका दे दिया है, लेकिन बच्चों को भी जो टीका देने का जो आयोजन है वो सबसे पहले कौन करेगा? तमिलनाडु करेगा आपका। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में 300 टी ट्वेंटी मैच में कप्तानी करने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो शायद आपको पता होगा कि टी ट्वेंटी में 300 मैच में जो है कप्तानी करने वाले व्यक्ति कौन बन गए? महेंद्र सिंह धोनी। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो शायद ही आपको पता होगा कि जो सैमसंग है वो जो है हमारा शीर्ष पर रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी <clears throat> बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में पंकज कुमार किस बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष बने हैं? तो आपको पता होगा कि जो हमारे पंकज कुमार जी बने हैं अभी किस बैंक के बने हैं कार्यकारी अध्यक्ष? एचडीएफसी बैंक के, कर्नाटक बैंक के या फिर सेंट्रल बैंक के। तो पंकज कुमार जो है अभी हाल ही में कर्नाटक बैंक के कार्यकारी अध्यक्ष बने हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किसने माई पार्किंग ऐप का शुभारंभ किया है? तो शायद आपको पता होगा कि माई पार्किंग ऐप का जो शुभारंभ किया गया है वो अनुराग ठाकुर के द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सभी के लिए मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना शुरू की है? तो आपको पता होगा कि जो मणिपुर के मुख्यमंत्री है उसने जो है सभी मुख्यमंत्री सभी के लिए मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की है। अब मणिपुर की बात करें तो लुई नगाइनी एक त्यौहार है जो नागा जनजातियाँ मनाती है वहाँ की। भारत का सबसे अच्छा पुलिस स्टेशन कोई होगा तो वो आपके मणिपुर में है। तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान पूरे विश्व में कोई हो तो वो हमारे मणिपुर में है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। और हमारी जो नामसीन एक झील है लोहतक झील, वो भी हमारे मणिपुर राज्य में आई हुई है। तो मणिपुर की बातें आपको याद रखनी होगी। ओके दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में भारतीय बैंक संघ का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो शायद आपको पता होगा कि आपके जो भारतीय बैंक संघ का नया अध्यक्ष है वो कौन है? राकेश शर्मा, ए के गोहिल या फिर एल वी प्रभाकर। तो मेरे दोस्तों आपको पता होगा कि भारतीय बैंक संघ का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? एल वी प्रभाकर को। ओके दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में 16 से 25 अक्टूबर तक उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुनर हाट का आयोजन होगा? तो आपको पता होगा कि जो आप, सॉरी दोस्तों, आपका जो क्वेश्चन नाइन वा है ए वाला है, हाल ही में किसने स्वचालित ईंधन भरने की तकनीक जो है यूफिल लॉन्च की है? तो आपको पता होगा कि जो स्वसंचालित यानी कि खुद ही अगर ईंधन भरना है तो वो तकनीक किसने जो है लॉन्च की है? तो आपकी बीपीसीएल राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो बीपीसीएल जो है उसने स्वचालित ईंधन भरने की तकनीक यूफिल लॉन्च की है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मंदिर के आभूषणों को पिघलाने की योजना शुरू की है? यानी कि मंदिर में जो भी आभूषण है आपके सोने चांदी के, उसको पिघलाने की उसने जो है अभी योजना शुरू की है। तो आपका कौन सा राज्य हो जाएगा? तमिलनाडु। तो तमिलनाडु जो है ये काम अब से करेगा कि मंदिर का जो सोना है उसे पिघलाएंगे वो लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में अपना देश भारत कौन से स्थान पर है? तो आपको पता होगा कि हमारी जो यहाँ पर कौन सा है? हंगर इंडेक्स। ओके, उसमें हमारा भारत 101 यानी कि एक सौ एकवें स्थान पर आया है। ओके दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में आरबीआई ने किसे एक्सिस बैंक के नए एमडी के रूप में पुनर्नियुक्त किया है? तो आपको पता होगा कि जो आपके एक्सिस बैंक के नए जो है एमडी, एमडी का मतलब क्या होता है? मैनेजिंग डायरेक्टर होता है। किसे बनाए है? अमिताभ बी गोपाल को, अमिताभ चौधरी या फिर सज्जन जिंदाल को। तो आपको पता होगा कि एक्सिस बैंक के एमडी कौन है? अमिताभ चौधरी है। ओके दोस्तों, तो आपकी current affairs की class यहाँ पर ख़त्म होती है दोस्तों। और आपको जो है आठ बजे डेली लाइव सेशन होता है रात को इवनिंग में, वहाँ पर आना है और जीके पढ़ना है। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए जीके आपको जो है मोर पावरफुल बनाने के लिए हमने एक योजना शुरू की है, मिशन सुब्रमण्यम। तो आपको वहाँ से जो है जीके की class मिलेगी। Thank you, thank you very much, have a nice day दोस्तों।